नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शौगते दोस्तों इस पेड़ के नीचे है दस कडूर का धन प्रंतु आपको केशे मिलेगा जानने के लिए आज किस वीडियो को शुरूश लिकर अंध तक जरूर दिखिएगा जी दोस्तों दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में बहुत बड़ा शमतकार होने वाले हैं जी दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में शारे दुखों का अंत होने वाले हैं अब आप शबी की जुनकाल में कुश्यों की बारिश होने वाली है जिया दोसों हम आप शिभी को बता दें कि पिछले कई शमयों से आपकी जुनकाल में लगातार दुख, शमर्शाएं और परिशानियां ही चल रही थी कभे भी उमीद की नए किरन आप शिभी की जुनकाल पर नहीं जगी और दोसों आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यादा प्रिशान हो गए लेकिन दोसों माप शिभी को बता दे कि आप यह बात तो जानते ही है कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है जो दोसों भगवान व्यक्ति के मदद आवश करते हैं बले ही वो अपना रूप में नाए लेकिन दोसों रूप बदल कर कि शंकेत के दोरा उनकी एश्य मदद करते हैं उनकी जुँकाल में शुच्मतकार करते हैं कि दोसों उनका जीवन ही बदल जाता है जो घर भगवान के इस्थी बनने वाली है जो गरहों में गोजर होने वाले हैं आपको बहुत ही बड़ा धन देने वाले ग्रह है जिए दोसों हम आप शिप को बता दें कि एकेशे पेड़ हैं जिनके पास दस कड़ोरों का भी धन है अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो दोसों यकीन मानिए यह आपके पूरा जीवन को ही बदख शकता है जिए दोसों तो दोसों आज की इस वी शबी जनकारियां पूरी तरह गरह गोचर पर निमीत है साथी साथ दोस्तों आपको अपने जुनकाल्ब में कौश विश्य शाओधियां रखनी है ताकि दोस्तों फिर शे यह श्रमें आपके जुनकाल्ब में दोबारा नाए जिए दोस्तों उनके लिए बहुत ही बचते हैं कि इसलिए दोस्तों वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा जाँ उसरे पहले दोस्तों जो भी मालक्ष्मी के शच्चे भक्ते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्रों लाइक ज़रू करें और कमेंट बच में सच्चे मन से लेक जय आए माल तो हम शत्संग भजन सेवा शिम्रन क्यों करें जो इंसान मौज मस्ति करता है विर्द्य तो उश्की भी होगी तो दोस्मों भगवान स्रीकिर्जी ने जुन से कहा कि हे पार्थ बिल्ली जब चूहे को पकड़ती है तो दातों से पकड़कर उशे मार कर खा जाती है लेकिन ज से जब अपने बच्चों को पकड़ती है तो उशे मारती नहीं बहुती नाजुग तरीके शे एक जगह से दुसरे जगह पहुंचा देती है ताद भी वही है मुह भी वही है पर परिणाम अलग-अलग होता है ठीक उशी प्रकार मिर्टियू शभी क्यों होगी पर एक प्र जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्ष में लिए जैश्री कृष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों से शाथ बात करते हैं कि अब आप शभी की जुनकाल में या पेशों का पेड़ आपको कहां पर मिलेगा केशे या दस कडोरों का धन आप शभी को मिलेगा मालक्ष दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्दार्शी दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों सबसे वीसेज जानकारी हम आप शभी को बता दे कि इस धन को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ बातों का बहुत ज़्यदा विसेज ध्यान रखना होगा अग भी दोसों अगला इस दोस्तों बॉडियो को पहुत ज़्यदा आती है ज करता होगा दोसरों पर धन कीबात आती है दोस्तों होती है में तब इता तब से पहले मानना कि आपके घर कही न कहीं मालक्षमी आवसी रु星्ट हो गही है आपके उपर मालक्षमी का नजर नहीं है तब आपको सब से पहले अपनी जुना काल में क्या करना है कि मालक्षमी को प्रशयन के लिए करने के लिए आपको शुकरवार की दिन मालक्षमी के कुछ उपायँ को करना चाहिए जिरो सो शबसे बढ़िए और शबसे महथ पून चीज है तुप है दोसों आपको या धन या पेशा मिलेगा इसको ब्रांद दोस्तों आप श्रभी को बता दें कि यह जो पेशा है यह जो धन है यह आपके अलिए ही है लेकिं दोस्तों इन्हें प्राप्त करने के लिए भी मालक्ष्मी आपको कुछ शंकेत देने वाले हैं जे दोस्तों ऐसे ही आपको यह धन नहीं मिल सकता तो दोस्तो कौन से शंकेत मिलने वाले हैं आगे इस वीडियो में बात करेंगे जे दोसों आप शुभी को बता दे कि मालक्षमी हमेशा अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत बड़े-बड़े चमतकार करते हैं कुछ इसे शंकेत देते हैं कि उनके जुनकाल में पूरी तरह बदलाव हो अगर आपको शुनाई देता हो तो दोसों वहाप पूजा आपका शफल नहीं होगा वहकारे आपका शपलने होगा मालक्षमीन से प्रशन शंतूर्श नहीं होगी तो दोस्तों आपको अपने जुनकाल में करना क्या है कि जभी आप अपने घर में पूजा करें कोई भी शुबमंगलिक कारी करें तो दोस्तों एशे अस्थान पर करें जहां पर किसी के शमर्पित रहना चाहिए दोसों इनसे मालक्षमी पर्षन तो होगी शाथी आपके भाग को भी चमतका देंगी दोसों इन बातों का विश्चेज ध्यान आपको अपने जूनकाल पर रखने हैं तभी दोसों ये धन आपको प्राप्थ हो शर्दा शब्षन हो जाते हैं लेकि दोसों शर्दा शब्से बड़ी चीज है कि अपने शाफ शफाई और अपने घर की स्वक्षता पर आप ध्यान दें साफ शुत्रे अस्तानों पर ही मालक्षमी का वास होता है तभी दोस्व आपके घर में भी पेशों की बढ़त्री होगी तभी आपके घर में बरक्कत होना भी प्रारम हो जाएगा जै दोस्व अगर आप अपने नुकाल में इन शबी बातों का ध्यान नहीं दकते थे तो दोस्व आजशे ही रखना प्रारम कर दें दोस्व यकीन मानिए मालक्षमी का वास आपके घर पर आवश होगा जै बात करते हैं पूरे विस्तारशी दोस्व आप श्यूव को बता दें कि आपके घर के पश्यमी और उत्तरी कौन में जो भी पेड़ आपको दिखाई दे दोस्व यकीन मानिए वह पेड़ आपके किश्मत के ताले को खुलने वाले पेड़ शाविद होंगे जै दोस्व आप केश्य पहचान सकते हैं कि कौन से पेड़ की निचे या धन है केश्य आपने प्राप कर सकते हैं आखिर आपको यह में कौन सी शावदिया रखना चाहिए शवी जानकारियों को दोस्तों जान ले तभी यह चीज आपके उपर काम करेगा जिए दोस्व शब से पहले द जब तक आपका मन पूरीतराश्य पविधर न हो जाये दोस्तों मालक्शमी करते रहे कायतरी मंतों का जाप दोस्तों करते रहे श्रbereतिसें दोस्तों आप शभी को बता दे ऐगर आपके घर में गंगा जल है तो दोस्तों उन्हें लेकर शुबह पविधर ओड़कर अपने गर के उत्री और पश्मी कौन सामने जो भी आपको पेड़ दिखाई दे उश की सामने आप को से लिचाना है जो ध्यान रखेएगा कि लखे को कोई भी आपको जाते हैं देखना पाए दोस्तों यह बजी पड़ातकाल सब्सक्नेयाब सहेиф전 2013 वाइक की न जा सकते हैं जो की अम्री यमे की न मालक्ष चार्णी की दिविशक्तिय दोरती है जो की आपके जुनकाल में आपको उन पैसों की और्प ऑर अकिर्शित करेगा जो दोस्तों ध्यान शुनेगा कि तीन बजे से लेकर पांच बजे के बीच का जो श्रमे होगा, मालक्षमी के अम्रित बेला का मुहरत पेला का श्रमे होगा, जोके धन की और आपको खिस्ता तरा जाएगा, तो दोस्तों आपके घर से पस्यमी और उत्री कौन में जो भी की नीची आपको एक हाथ का गड़ा कर देना है जो दोसों और ध्यान रखेगा कि एक हाथ का गड़ा करने के बाद उस पर एक लोटा पानी रख दें जो दोसों एक फूल और यहाँ शेंदूर डाल दें वहां चुप साप घर चले आए पैर को पीछे करके कि दोस्वों और आपको जाकर देखना है कि वह फूल और शिंदुर उस गड़े में है तो दोस्तों यकीर मानिए उस पेड़ की नीचे आपको यह कड़ोरों का धन प्राप्त हो जाएगा जो दोस्तों और एक बात ध्यान में रखें कि जब भी आप यह शिक क्रियाओं को करें कोई व्यक्ति हुआ उसे देख न पाएं अगर और कोई व्यक्ति देख लें वर कोई व्यक्ति आपको यह करतेश में टोक देगा तो दोस्तों आपका काम भी खराब हो शकता है तो दोस्तों ध्यान रखेंगा कि जब भी आप उस पेड़ की रिच जाये जब भी आप इसमों करने जा रहे हैं दो किसी को भी ना बोले और नहीं कोई आपको टोक पाई इसके लिए आपको अमरी ते लाके जाना है तीन से 5 बचे की भीने जाना है जै दोस्तों यकीन मानिये जब आपको यह धन मिल जाये तो अगर आपने इस पेशह को प्राप्त कर लिए तो फिर शरी माललक्षमी आपके उपर से उठी जाएगी और यह प्रसतों तुरद हो जाएगा तो नुद्ध माललक्षमी का हार ही घमनड ना करें और ना ही इस पेश्य के बारे में किसी को बताए दोस्तों अपने जनकाल की करें मालक्ष्मी के उपर श्रदा विश्वास करें घर में भी मंदिर बनवाएं दोस्तों मालक्ष्मी के उपर अपने आपको शुमिर्थ पिल करें कि दोस्तों मालक्ष्मी ही है जो कि आपके जीवन को बदल सकती है जो कि आपके भाग वो चमका शकती है तो समीद करते हैं आ